हेलो गाइज मैं महफूज वीर आलम गाइज एक हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़ी फक्र की बात क्या हो सकती है कि उसके देश का कोई साइंटिस्ट कुछ ऐसी चीज को इन्वेंट करें जिसको पुरी दुनिया इस्तेमाल करें पुरी दुनिया उसको अपने यूज में लाए जानते हैं कि यूएसबी का जो नाम हम जानते हैं यूएसबी कीबोर्ड, यूएसबी माउस, पें ड्राइब या यूएसबी के द्वारा कोई भी चीज को हम कंप्प्टर से कनेक करते हैं यूएसबी चार्जर जो आपने देखा है इस यूएसबी का इंवेंशन सबसे पहले जो किया था वो हिंदुस्तान के एक साइंटिस्ट हैं अजेव हट और उनकी टीम ने मिलकर किया था जो के इंटल कॉर्परेशन के इंप्लोई थे उस वक्त 1994 में यूएसबी की इंवेंशन सबसे पहले 1994 में अजेव हट और उनकी टीम ने किया था इंटल कॉर्परेशन में जो के बाद में ये इंवेंशन Microsoft और HP जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियों के द्वारा भी सपोर्ट किया गया और आज ये हाल है कि USB के बिना accessories कोई भी computer में करने करना बहुत ही impossible बहुत ही मुश्किल माना जाता है और USB से पहले भी computer में कोई भी device को करने करना बहुत ही मुश्किल था और especially बात ये है कि USB को इंवेंट क्यों किया गया क्या रिजन पड़ी USB को इंवेंट करने की क्या जरूरत पड़ी जैसा कि मैं आपको बता दूं कि USB की इंवेंशन से पहले computer में जतने सारे peripherals हम कने करते थे मतलब जो device कने करते थे जैसे पेंड्राइब, कीबोर्ड, माउस, प्रिंटर, स्कैनर, साउंड कार्ड आपके हो गया है या किसी तरह के Wi-Fi कार्ड्स हो गया है या कुछ भी ऐसे device हो गया है जो आप कने करते थे जो कने करने में बड़ी दिक्कत बड़ी प्रॉब्लम होती थी क्योंकि इन सब की जो शेफ हुआ करते थे प्लक्स के बिल्कुल अलग-अलग हुआ करते थे और उसके लिए ज्यादा सोचा गया कि कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म को बनाया जाए जिसमें सब की शेफ एक जैसी आजया और एक ही प्लक्स में सारा काम हो जाए उसके बाद इन्वेंशन किया गया यूएसबी का इस लिया है उसे यूएसबी कहते है यूणिवर्सल सेरियल बस मतलब कि वह यूणिवर्सल है मतलब कोई भी डिवाइस आप उसे कनेक कर सकते हैं जैसे साउंड कार्ट, कीबोर्ड, माउस, पेंड राइव एक्सेटरास थैंक्यू